सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube channel the front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।
नमस्कार, मैं हूं सपनाश्री। बात त्योहारों की हो, बात रंग की हो, तो फिर बात हिंदुस्तान की क्यों ना हो। जी हाँ, मैं हूं दुबई में, लेकिन त्योहारों की बेला शुरू हो चुकी है। नवरात्रि का मौसम है, करवा चौथ है, होली अष्टमी है, धनतेरस है, छोटी दिवाली है, बड़ी दिवाली है, भैया दूज है, यानी कि अनेकों अनेक त्योहार हैं। और आज हूँ मैं दुबई के ग्रैंड एक्सेसलर होटल में, जहाँ पर इसी हिंदुस्तानी कल्चर को आप देख सकते हैं। दुबई एक ऐसा शहर जो लगभग पिछले बीस से तीस सालों में अलादीन के चिराग से निकला हुआ एक खूबसूरत सा शहर है, लेकिन यहाँ पर भी बोलबाला हिंदुस्तानियों का ही है। यहाँ भी यदि आप देखेंगे तो त्योहारों की हर धूम नजर आती है, खास तौर पे बर दुबई का ये इलाका, जहाँ पर अलग अलग तरीके से आप इंडियन कल्चर को देख सकते हैं। जहाँ दिवाली का रंग दिखता है, यहाँ होली का रंग दिखता है। जब जब क्रिकेट टीम्स जीतती हैं, जब जब खेल में हमारे बच्चे इतिहास रचते हैं, तो इस एरिया में रोशनी, पटाखे, शोरगुल ज़रूर होता है। आज हूँ मैं दिवाली मेले में, तो सोचा आपके साथ भी साझा करती हूँ यहाँ की कुछ खास बातें। सबसे पहले आइए आपको दिखाते हैं कि यदि लेडीज़ हो तो फिर श्रृंगार क्यों ना हो। हर महिला को पसंद होता है ज्वेलरी, एसेसरीज के साथ खुद को खूबसूरत बनाना। छोटे छोटे इयररिंग्स, कितने खूबसूरत इयररिंग्स हैं यहाँ पर।
ये सारे ब्रास।
आप कहाँ से हैं?
uh, मैं इंडिया
इंडिया से। अच्छा, कितने समय से आप यहाँ पर ये एग्जीबिशन करते हैं?
exhibition like last one year से, और uh, यहाँ पे मैं लास्ट सेवन ईयर से हूँ।
हम्म तो इंडियंस आते हैं यहाँ पे खरीदारी करते हैं?
लाइक पीपल लव, बहुत उनको पसंद आता है इधर आके और शॉपिंग करना, लाइक स्पेशली फेस्टिवल्स के time पे तो लाइक they love it.
बहुत खूब। इन्होंने बताया कि त्योहारों के समय में जो इंडियन लेडीज हैं उन्हें बेहद पसंद है सिंगार, सज्जा। और सिर्फ इंडियंस ही नहीं, जितनी भी नेशनैलिटीज के लोग यहाँ पर रहते हैं, एसेसरीज तो आखिर सभी को पसंद होती हैं। ओम गंग गणपते नमः। बात दिवाली की हो, बात गणेश जी की ना हो, ये कैसे हो सकता है। इस स्टॉल में कुछ मिली जुली सी चीजें मुझे नजर आई। बेहद खूबसूरत एसेसरीज हैं जिसे सब लेडीज पसंद करती हैं, क्योंकि कहते हैं ना कि ड्रेस कितनी भी अच्छी हो, लेकिन यदि एसेसरीज अच्छी नहीं है तो आपका लुक अच्छा नहीं आता। साथ साथ बहुत सुंदर सुंदर, वाह, बहुत सुंदर सुंदर दिए हैं, जहां पर जब आप इस दिए को रोशन करेंगे तो एक डांस करता हुआ इंसान भी आपको दिखेगा। जी हाँ, सिर्फ जीवन से अंधकार को दूर नहीं करना है, सिर्फ प्रकाश नहीं लाना है, नृत्य भी करना है, जीवन में मौज मस्ती भी करनी है, जिंदगी के हर सुख का आनंद भी लेना है। यही दिवाली का उद्देश्य होता है। तो आप बताइए, बहुत खूबसूरत स्टॉल है आपका, छोटी छोटी Dancing C dolls यहाँ पे नजर आई मुझे, वाह, ये मैंने पहली बार देखी है।
Thank you so much. Thank you so much.
ये हमारे जयपुर के बना बनी है, हस्बैंड एंड वाइफ जो कहलाते हैं, और इसको ही प्रेरणा लेकर मैंने दिए बनाए हैं इनके।
हाँ, हम्म,
तो जो हम रंगोली के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अदरवाइज़ ऑल्सो आप इन्हें घर पे यूज़ कर सकते हैं। और यूजुअली दिए जो होते हैं हम फेंक देते हैं कुछ टाइम बाद, मगर इन्हें आप अपने घर में बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
बहुत सुंदर, बड़ा अच्छा वर्ड बनना बन्नी यूज किया आपने।
जी।
पुराने समय में शादियों के समय में यूज होता था, और वो कोई गोविंदा की एक खास फिल्म थी ना, उसमें गाना था बनने से बन्नी सगाई पे झगड़ी, तू क्यों नहीं लाया रे सोने की तगड़ी। बड़े दिनों बाद ये शब्द सुनने को मिला। देखा दुबई में भी ऐसे शब्द मिलते हैं, क्योंकि हमारी कला दिखती है, हमारी संस्कृति दिखती है। आप कहीं भी चले जाइए, अपने त्योहारों को भूल नहीं सकते। इनका कहना है कि अक्सर जब आप दिए को जला लेते हैं, इस्तेमाल कर लेते हैं, प्रज्वलित कर लेते हैं, नेक्स्ट डे आप उन दियों को फेंक देते हैं। लेकिन इनके पास रीयूजेबल दिए हैं, आप इन्हें नेक्स्ट डे भी यूज़ कर सकते हैं। मैं तो हमेशा अपने सब वीडियोस में आप सबसे कहती हूँ कि आपको कैंडल्स से ज़्यादा मिट्टी के दियों का प्रयोग करना चाहिए। आपके दिए हुए कुछ पैसों से किसी की दिवाली खूबसूरत हो सकती है। और इस पूरे एरिना में, इस पूरे दिवाली मेले में मैंने ये देखा कि लोग जो है ना, उनके चेहरे पे एक मुस्कुराहट है, वो थोड़े फेस्टिव मूड में हैं। तो आप भी हो जाइए फेस्टिव मूड में। आज की दुनिया में जहां हर चीज़ में केमिकल है, चाहे वो ब्यूटी प्रोडक्ट्स हो, चाहे वो खाने की चीज़ें हों, ऐसे में हम सब तलाशते हैं ऑर्गेनिक चीज़ों को। एक और स्टॉल पे मैं आई जहाँ पे मुझे बेहद खास ऑर्गेनिक चीज़ें मिली जो आपके लिए भी फ़ायदेमंद हो सकती हैं। मैंने देखा कि यहाँ सबसे अच्छी बात थी कि all items below thirty dirhams, मतलब कोई निगोसिएशन आपको करना नहीं है, आपको एक ठीक ठाक कीमत में ऑर्गेनिक चीज़ यहाँ पर मिलती है जो आपकी सेहत के लिए भी अच्छी है। सबसे पहला प्रोडक्ट मैंने देखा यहाँ पर एक टूथ पाउडर है जो बिल्कुल भी जिसमें केमिकल्स का प्रयोग नहीं है, जो पूरी तरह से ऑर्गेनिक है। यहाँ पर ये क्या है, skin whitening bath scrub, very good, ladies के लिए एक अच्छा प्रोडक्ट है। साथ साथ <clears throat> hair oils हैं, कैंडल्स हैं, चीज़ें तो बहुत खास हैं, लेकिन मैंने कभी पर्सनली यूज़ नहीं करी इसलिए मैं एंडोर्स नहीं कर सकती हूँ, पर हाँ आप ही से जान सकती हूँ कि कितने लोग इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं।
बहुत कम लोग यूज करते हैं।
अच्छा,
Yeah, but uh, we have to increase um, our uh, health health issues are the more more because uh, because of chemicals.
hmm hmm
So to avoid this, we have to uh, do our products by own.
Hmm
I am also taking sessions uh, personally who want to take workshops.
hmm अरे वाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात हमें पता चली।
Yeah.
ये कहती हैं कि इसका इस्तेमाल अभी कम ही लोग करते हैं, लेकिन एक जागरूकता जगाने की ज़रूरत है। ना सिर्फ ये बनाती हैं बल्कि ऐसी वर्कशॉप्स भी लेती हैं जिसमें आप आकर इनसे इन सब चीज़ों को बनाना भी सीख सकते हैं। बहुत शानदार बात है। तो आप भी केमिकल की दुनिया से जाइए ऑर्गेनिक्स की तरफ, जिंदगी को बदलिए, सेहतमंद रहिए, खूबसूरत रहिए। यही शायद इस स्टॉल का एक खास मोटिव है।
पसंदीदा स्टॉल गोलगप्पे का स्टॉल, क्योंकि ज़्यादातर लेडीज़ की पसंदीदा चीज़ होती है। बॉम्बे में इसे पानी पूरी भी कहते हैं। लेकिन इस पूरे त्योहार के माहौल में कुछ अलग सा आपके यहाँ मुझे दिखा। क्या आपको लगता है कि मिठाइयों के साथ साथ लोग गोलगप्पा खाने भी पसंद करते हैं?
हाँ, मीठे के साथ कुछ खट्टा भी।
हाँ, मीठे के साथ कुछ खट्टा भी होना चाहिए। जी हाँ, मीठा खाते खाते जहाँ मन अक जाता है, अलग अलग तरीके का पानी नजर आया मुझे यहाँ। जलजीरा है, आम पना है, पुदीना है, जिंजर है, स्पाइसी है, खट्टा है। मैंने भी खा के देखा, शानदार, बहुत ही बढ़िया। क्या आप खुद बनाते हैं इसको? आपका यहाँ पर रेस्टोरेंट भी है? कोई रेस्टोरेंट नहीं है। वाह। अच्छा, इस मेले की सबसे अच्छी बात क्या है, ज़्यादातर लेडीज़ की कोई आउटलेट्स या शॉप्स नहीं हैं, वो घर पे बनाती हैं और इस एग्जीबिशन में आप सब लोगों को खुश करने के लिए यहाँ पर स्टॉल्स होते हैं अलग अलग तरीके के, ज्वेलरी से लेके घर सजाने से लेके खाने पीने से लेके अलग अलग। अली, आपके स्टॉल पे मुझे बहुत अच्छे अच्छे बैग्स लगे, ये वाला मेरी ड्रेस से भी मैच करता है। तो उम्मीद है कि जब लेडीज़ आपके आती हैं बैग्स लेने के लिए तो देखते होंगी कि उनके ड्रेस के कलर के साथ कौन सा मैच कर रहा है, क्वालिटी किसकी अच्छी है।
हाँ जी,
तो आप दुबई में सेटल्ड हैं या एग्जीबिशन के लिए आए हैं?
हाँ दुबई दुबई में सेटल है।
दुबई में सेटल्ड हैं।
ये हमारा खुद का ब्रांड है, एम जे एफ।
अच्छा, हम्म हम्म,
ये क्वालिटी वगैरह भी बहुत अच्छा है इसका।
अच्छा
हर मॉडल में कलर वगैरह मिलता है, सब अलग।
अच्छा। तो यहाँ पर क्या आ, मतलब सिर्फ लेदर के बैग्स हैं या?
लेदर है, रेक्सिन है, सब है, पी यू है।
अच्छा अच्छा। आजकल चाइना ने सारा मार्केट कैप्चर किया है, तो क्या आपके पास ज़्यादा चाइनीज़ प्रोडक्ट्स होते हैं, हैंडमेड होते हैं?
हाँ, चाइनीज प्रोडक्ट
चाइनीज़ प्रोडक्ट्स होते हैं। चाइनीज़ प्रोडक्ट्स की एक खासियत है कि रेट भी उनका थोड़ा नॉर्मल होता है और लोग उसे पसंद भी करते हैं,
क्वालिटी भी अच्छा रहता है और वेराइटी मिलता है अपना वेराइटी।
वैरायटी भी मिलता है। तो खैर, अली के पास लेदर के बैग्स भी हैं, चाइनीज़ बैग्स भी हैं, आप इनसे संपर्क कर सकते हैं।
ये एक दूसरा है, ये भी सिलिकॉन, ये सिलिकॉन है।
सबसे बड़ी बात है डिज़ाइनर बैग्स। अरे वाह, बहुत खूबसूरत। ये सिलिकॉन है, अरे वाह,
हाँ सिलिकॉन, ये भी नया मॉडल है बॉक्स।
ये तो हमने भी पहली बार देखा कि सिलिकॉन में पर्सेस आने लगे।
हाँ, फिर ये है,
बहुत शानदार,
ये ऐसे वाले वेलवेट में।
वाह भाई, खूबसूरती देखनी हो, फैशन देखना हो तो फिर आप दुबई आइए, क्योंकि यहाँ तो इतनी खास चीज़ें होती हैं और इस एग्जीबिशन में आके तो मुझे मज़ा आ गया, क्योंकि एक से एक चीज़ें देखने के लिए हैं।
ये हमारा खुद का ब्रांड है एम जे एफ।
बहुत शानदार, बहुत शानदार।
Thank you. Thank
तो उम्मीद करती हूँ कि यहाँ जो लेडीज़ आएंगी, क्योंकि मुझे पर्स का स्टॉल यहाँ सिर्फ आप ही का दिखा, तो हाँ, तो वो आपके पास आएंगी और इसे ज़रूर खरीदें।
हाँ, हमारा ही है।
Wish you very very happy Diwali.
Thank you. Okay, thank you very much.
यूं ना मुश्किलों के अंधेरों से घबराया जाए, चलो प्रेम का एक दीप जलाया जाए। जी हाँ, यूं तो इस एग्जीबिशन में अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ पर प्रेम का दीपक जलाने के लिए भी एक थाली है, यानी कि आप भी इस दिवाली को बेहद खास बना सकते हैं। मैं इस स्टॉल पे इसलिए आई क्योंकि मुझे यहाँ पर डेकोरेशंस कुछ अलग लगी, दूसरों से कुछ हटके चीज़ें लगी। अब जैसे आप देखेंगे तो कितना खूबसूरत यहाँ पर इस तरीके का एक दिया स्टैंड है।
वाह, रीयूजेबल है, आप एक बार इस्तेमाल कीजिए, उसके बाद आपको दीपक फेंकने की ज़रूरत नहीं, कहीं अपनी दीवार पे भी आप इसे लगा सकते हैं। यहाँ पर खूबसूरत एसेसरीज भी हैं। आप ये बताइए कि आप कितने समय से एग्जीबिशंस करती हैं?
Two years.
Two years से, Very good.
जी।
आप दुबई में सेटल्ड हैं या एग्जीबिशंस के लिए आती हैं?
नहीं नहीं, मैं दुबई में सेटल्ड हूँ।
दुबई में, क्योंकि ज़्यादातर एग्जीबिटर्स जिनसे मैं मिली वो सिर्फ एग्जीबिशंस के लिए भी आते हैं।
जी। हाँ।
तो आप, आपकी शॉप भी है या आप यहाँ पर एग्जीबिशंस करती हैं?
नहीं नहीं, मैं ऑनलाइन करती थी, अभी थोड़ा स्टॉप है तो बस एग्जीबिशंस पे ज़्यादा फोकस रहता है, क्योंकि सीज़न में काफ़ी अच्छा माहौल रहता है और लोगों से मिलना भी हो जाता है।
अच्छा, एग्जीबिशंस पे ज़्यादा फोकस है। हम्म तो हम्म तो क्या लगता है आपको कि यहाँ के लोग जैसे घर सजाने में बड़ा यकीन रखते हैं, त्योहारों को मनाने में बड़ा यकीन रखते हैं, यूँ तो हिंदुस्तान में भी रोशनी है, लेकिन क्योंकि दुबई में अलग अलग देशों से सामान आता है तो यहाँ बायर कैसा है?
जी। जी।
मतलब उन्हें बहुत पसंद है यहाँ ऐसी चीज़ें रखना?
जी, उनको थोड़ा अलग हटके कुछ नया, हर हर बायर को कुछ डिफरेंट चाहिए होता है।
हम्म
हर स्टॉल पे कुछ कुछ ना कुछ डिफरेंट है।
हम्म
मेरे स्टॉल पे भी बहुत सारी चीज़ें कोशिश की है कि कुछ अलग दूँ जो वहाँ पे ना मिल सक, जो इंडिया में मिलता है और उनको यहाँ।
हम्म हम्म जब बात त्योहारों की होती है तो ना देश की सीमाएं सामने आती हैं ना परदेश की। महिलाएं किसी भी देश की हों, उन्हें खूबसूरत रहना पसंद है, अच्छे अच्छे परिधान, अच्छे अच्छे कपड़े खरीदना पसंद है। तो मेरे साथ हैं गुड़िया जो पाकिस्तान से हैं और बड़े ही खूबसूरत मुझे इनके पास सूट्स नजर आए, तो मैंने सोचा आपके साथ इनके बारे में भी डिस्कस करते हैं। तो गुड़िया, कैसे है आप, कितने टाइम से ऐसी एग्जीबिशंस करते हैं?
ऑलमोस्ट वन ईयर हो गया है।
वन ईयर हो गया। तो आपका यहाँ बुटीक है या आप सिर्फ एग्जीबिशंस करते हैं?
एग्जीबिशन ही अभी तक कर रहे हैं।
अच्छा अच्छा, कहीं भी जाओ लोगों को पाकिस्तानी सूट्स बड़े पसंद होते हैं, क्या डिफरेंस होता है वहाँ पे, क्या ऐसा खास है?
अ, खास तो कुछ नहीं, लेकिन ये है कि स्टफ का थोड़ा फ़र्क आ जाता है और इसके साथ साथ जो उसके पैच होते हैं वो इसके साथ अच्छे लग जाते हैं।
स्टफ अच्छा होता है। अच्छा, मैं तो ज़्यादा साड़ी वेयर करती हूँ, मुझे सूट्स के बारे में जानकारी नहीं है, इसलिए मैंने आपसे जानना चाहा कि आ, मतलब कहते हैं कि वहाँ की एम्ब्रॉयडरी बड़ी अच्छी होती है, वहाँ का स्टाइल बड़ा खास है।
जी बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि अ, देखा जाए तो इसको रंगों में बहुत अच्छी तरह से मुतवाज़न किया जाता है पहले तो पाकिस्तानी ड्रेसेस पे, और उस पे जो बनावट की जाती है, लाइक इस पे जो भी एम्ब्रॉयडरी की जाती है वो उसको बहुत खास तौर पे पेश किया जाता है।
हम्म हम्म जैसे आप यहाँ पर हैं, अलग अलग नेशनैलिटीज़ के लोग दुबई में रहते हैं, तो आपको क्या लगता है मोस्ट ऑफ the customers जो आपके हैं वो किसी खास नेशनैलिटी से हैं, या जब बात फैशन की आती है तो देश पीछे रह जाता है?
अ, ये बात भी है, लेकिन ज़्यादातर इंडियंस लोग जो हैं वो पाकिस्तानी ड्रेस को बहुत पसंद करते हैं।
अच्छा
लेकिन अ, पाकिस्तानीज जो हैं वो कोशिश करते हैं कि जाके अपने देश से ले लें, लेकिन इंडियंस जो हैं वो उसको ज़्यादा पसंद करते हैं।
अच्छा, खास ही मतलब खूबसूरती। घर को आप कितना भी सजा लीजिए, कितना भी रोशन कर लीजिए, कितने भी दिए ले आइए, लेकिन फिर भी लगता है कि कुछ रह सा गया। हर कोई दूसरे के घर जाके देखता है तो दूसरे की करी हुई सजावट हमें बेहद खास लगती है। लेकिन मैं आई हूँ एक खास स्टॉल में जहाँ से सच कहूँ तो नज़र नहीं हट रही, सबसे अलग, सबसे यूनिक।
क्योंकि मैंने तो आज तक कुंदन की ज्वेलरी ही देखी थी, लेकिन आज कुंदन के दिए भी हैं यहाँ पर। बहुत ही खूबसूरत से बंदरवाल बना रखे हैं इन्होंने। छोटी छोटी रंगोली इस तरीके की रेडीमेड। यदि आपके पास समय नहीं है रंग से रंगोली बनाने का, तो कुछ कटआउट्स हैं जिन्हें आप एडजस्ट करके वहां पे सुंदर रंगोली बना सकते हैं। वाओ, दिया इतना शानदार। यहाँ पर आप कैंडल लगाइए और अपने घर को रोशन कीजिए। सच कहूँ तो अगर एयरलाइंस की प्रॉब्लम ना होती ना कि इतना लिमिटेड लगेज आप ले जा सकते हो, तो कम से कम इस स्टॉल से तो मैं सब कुछ ले जाती। बहुत सुंदर ये स्टॉल है और यहाँ पर लगभग सभी लेडीज हैं, तो उनकी जो चॉइस है ना वो इतनी बढ़िया है, क्योंकि वो भी अपने घर को सजाना चाहती हैं। आपसे बात करती हूँ, बताइए आप सिर्फ एग्जीबिशंस करते हैं या यहाँ आपका आउटलेट भी है?
नहीं, एग्जीबिशन अभी स्टार्ट किया।
एग्जीबिशन ऐसा मैंने इसलिए जानना चाहा क्योंकि हमारे व्यूअर्स जो देखेंगे, हम आपके डिटेल्स इस वीडियो के साथ देंगे, तो कल को वो आपसे संपर्क करना चाहेंगे, क्योंकि मैं ये नहीं चाहती कि मेरे व्यूअर्स सिर्फ खूबसूरत चीज़ें देखें, अपने घर ले जा सकें, अपने घर को खूबसूरत बना सकें, ये भी मैं चाहती हूँ। तो कितने समय से आप यहाँ पर हैं?
हम लोग ट्वेंटी है।
ट्वेंटी ईयर्स से। कहते हैं कि जब घर में दियों की जगमगाहट होती है, जब आपके चेहरे पर मुस्कुराहट होती है, जब रिश्तों में प्रेम की आहट होती है, जब मां अन्नपूर्णा की असीम कृपा आप पे होती है, उस रोज दिवाली होती है। जी हाँ, आने वाला साल आपके लिए रहे बेहद खास। सारे दुख दर्द परेशानियां आपके जीवन से रहें कोसों दूर। इस जगमगाते खूबसूरत मेले की तरह आपकी जिंदगी में भी हों खुशियों के रंग। इसी नोट के साथ मुझे दीजिएगा इजाजत, फिर होगी आपसे मुलाकात किसी नए विषय के साथ। नमस्कार।